हलो दोस्त रेलवे लाइप यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है हलो दोस्त रर्वी एलपी परिछा ये कबली कठारा जिसमें रर्वी मुंबई का अपडेट है कुछ लोग करते हैं पैनल कब आएगा एलपी टेकनीशिन का हला कि ये पूरी तरह से रर्वी पर डिपेंड करता है कब देता है लेकिन एक थोड़ा सा हिंट मिल गया है जिसमें गलत मेडिकल सर्टिपिकेट का परियोग करने पे नौकरी से बाहर निकाए ले जाने का खत्रा है साथ में कंडिडेट को लाइफ टाइम के लिए बोला जा रहा है कि हम क्यों नहीं बेहन करें आपको रेल्व में कि आपको फ्यूचर में देलवे में जॉब नहीं मिले या और भी गॉर्मेंट जॉब में क्योंकि आर आर भी का ये लेटर अगर देखिएगा तो कंडिडेट द्वारा सेयर हो रहा है जिसमें आई करेक्टिब सरजरी पाया गया है जिसके कारण से कंडिडेट को कैंसिलेशन साथ में बोला है कि एक इस दिन में आप टाइम दीजिए आपको मिला है कि आप बताएं क्यों नहीं आपको आगे की फ्यूचर एक्जाम से आपको इसको ओफिशल देखना चाहेंगे तो ये लेटर है जिसमें कंडिडेट को दो-तीन चीद देख लिजिएगा डेट का इसू है अठारा का है आर आर भी कौन सा है तो मुंबई है देख लिजिएग नंबर भी है साथ में पोस्ट का है यहां देखिए क्या हुआ है का रायक यू है कि हैड अपलाइट फोर दी पोस्ट अप एलपी टेक्निशियन अगेंस सेंट्रलाइजर नोटिस नंबर एक अबलिक 18 जो डिटेल दिया हुआ है उसमें 17.2 नंबर पैरा नंबर है इसको देना होता है यह गलत दिया गया है इसके पाया गया है रेलवे में तो इसमें देखिए इन्होंने क्या किया है जो जेनरल इंस्ट्रक्शन 17.2 है उसके रिगार्डिंग दिया है कि फरनीश्ट फाल्स इंफॉर्मेशन फोर आरार्बी डिबेरेट सप्रेशन ओप दी एनी स्टेज फोर अपीरिंग तू सेलेक्शन ओफ एक्जामनेशन ओप अपॉइंटमेंट ओप रेलवे फ्योर एनी गवर्मेंट सर्पीस बगेरा बगेरा इसमें लिखा हुआ है उसके रिगार्डिंग लेकिन हुआ क्या कंडिशन यहां लिखा हुआ है जिसमें कंडिदेट क सर्जरी इन बोथ आई वीच सो फाल्स एन मुल्क आपका है देखिएगा मैलाफाइट इंटेंशन आइन डाउटफुल इंटेग्रेटी आपकी इंटेग्रेटी सत्यता डाउटफुल हो रही है जिसके कारण से आपकी मानी जाती है और यह बिलकुल किलिए दिख रहा है कि मेडिकल एक्जामनेशन से पहले कंडिडेट ने लिखा होगा कि मेरा कोई करेक्टिब सर्जरी नहीं हुआ है और रेलवे ने यह पा लिया इनको क्या दिया है इनको टाइम दिया है कि 17.2 पैरा नंबर 17.2 क्या है वो देख लेते हैं नोटिफिकेशन में तो यह हमारे पास Centralized Notice No.1 अबली कटा रहा है इसमें पैरा नंबर 17.2 देख लेते हैं 17.2 किलियर करता है कि आप किसी भी स्टेज पे गलत इंफॉर्मेशन नहीं देंगे अगर कोई भी गलत इंफॉर्मेशन देते हैं तो आपको एनी गवर्मेंट सर्वीश बगेरा से लाइप टाइम या कु क्यों नहीं रेलवे से डिस्क्वालिफाई कर जाए लाइप टाइम के लिए पलस में और भी गवर्मेंट सर्वीश या कोई भी और जोब है उसके रिगार्डिंग है तो समझिए ये मिसलीड करना गलत करना बहुत खतरनाक है कई बार अगर पकड़ी जाती है आपकी गलत कंडिशन तो ये अरअरवी इसके खिलाप एक्षान ले सकता है जैसा कि यहां लेने की बात कर रहा है आर-अरवी हाला कि कई बाइटों में अरवी गन्डिडियेट के साथ है थोड़ी से सहानवोती बरतता है कि अच्छी से हो और गन्डिडियेट को भी चाहिए कि ऐसा नह या मिलने की दो दिन और जोड़र लीजिये एक औरःव 토 फ़ोज्द्ः कि दू से तील दिन में डिलीवर भी हो जाए तो पचीस दिन लगता है तो इसरतारण बारॉ ऑटलाइघ दीली लाजाए और अरे पहले पहले भी दे लेकिन में कंडिश्थान यही कहिएगा कि हम कैसे कर सकते हैं कि cancellation का पहले लाए तो यह हमारे लिए example है कि हमने दोनों को देखा है RRB कौन सा नहीं जानेंगे तो हम बताएंगे Bhopal RRB Bhopal में connect list दे दिया है और ध्यान देने वाली बात है कि RRB Bhopal में भी WR की post होती है Central Railway की post होती है और मुंबई में भी यह post दोनों होता है तो एक जोन का नियम एक ही जैसा चलता है इसलिए का सकते हैं कि RRB मुंबई cancellation पर पहले काम करेगा उसके बाद पैनल लिस्ट आएगा तो उमिद करिए कि 10-15 दिन और आपके पास है 10-15 दिन में RRB को पैनल आ जाना चाहिए यह अंदाजा है